परिजय, तनुज, तुम क्या देख रहे हो? मैं डिस्कवरी चैनल पर वाइल्ट सफारी देख रहा हूँ. वाँ, ये तो बहुती रोचक और ग्यानवर्थक कारिक्रम है. आदित्ते, क्या तुम क्ररफे अब कुछ किनारे हटोगे, मेरा रिमोट काम नहीं कर रहा है? क्या, ये अब कर रहा है? हाँ, धन्यवाद, लेकिन ऐसा क्यूं हुआ, जब तुम रिमोट के सामने आ गए, तो इसने काम क्यों नहीं किया? क्या तुम्हें पता नहीं, कि अवरक प्रिट किरने ये क्या होती हैं? जब हम TV रिमोट का बटन धबाते हैं, तो ये एक अवरक्त तरंग उसर्जित करता है, जो टेलिवीजन के सेंसर तक जाती है. जब कोई वस्तू रिमोट के सामने आ जाती है, तो तरंग उस वस्तू को भेद नहीं पाती. इसलिए रिमोट काम नहीं करेगा, यदि इसके मार्ग में कोई वस्तू आ जाए. लेकिन रेटियो सिग्नलों में ये किस प्रकार संभव है, जो बहुत लंबी दूरियों तक गमन करते हैं? तरंगे अनेक प्रकार की होती हैं, जिनके अपने विशेश्ट गुन्धर्म होते हैं. रिमोट कंट्रोल अवरक्त किरणों पर कारे करता है, जबकि रेटियो प्रसारन रेटियो तरंगों पर कारे करते हैं. अवरक्त किरणों की आवरित्ती रेटियो तरंगों से उच्चतर होती है, और तुम जानते हो कि जिन तरंगों की आवरित्तियां उच्छतर होंगी उनकी भेधन शक्ती कम होगी ठीक है मुझे मेरा उत्तर मिल गया इस बारे में जानना तो सजमुच रोजग लग रहा है और मैं इस बारे में अधिक जानना चाहता हूँ चाहत्रो आज हम वैदुत चुम की ये तरंगों के बारे में और अधिक अधियन करेंगे उत्यशे इस पार्ट के अंत में आप निम्ण करने में सक्षम हो जाएंगे विस्थापन धारा को परिभाशित करना मैक्सवेल के समिकरण को जानना वैदुत चुम की ये तरंगों को परिभाशित करना हाथ के प्रयोगों का वलन करना वैदुत चुम की ये तरंगों की प्रकृती का वलन करना और वैदुत चुम की ये स्पेक्ट्रम का विशलेशन करना विस्थापन धारा समय के साथ विद्धुत फ्लक्स के परिवर्थन के कारण विद्धुत परिपत के कुछ भाग के माध्यम से प्रवाहित होने वाली धारा विस्थापन धारा कहलाती है एक संधा रित्र पर विचार करें जिसे धारा आई को नियतांक रखते हुए आविशित किया गया है एंपियर के नियम के अनुसार वक्र C के परितह बी का रेखा समाकल C से आभद प्रिष्ट के माध्यम से प्रवाहिध धारा आई के म्यू नौट गुने होने चाहिए इसका आशे है कि प्रिष्ट S1 के लिए B.DL का सम्वृत समाकल बराबर म्यू नौट आई लेकिन प्रिष्ट S2 के लिए जिसके माध्यम से धारा प्रवाहिध नहीं होती है B.DL का सम्वृत समाकल बराबर शूने इसकार्थ है कि यहाँ एक विसंगती है संधा रित्र प्लेटों के बीच में अचालक में परिवर्टन शील विद्ध क्षेत्र से संबद धारा अवश्य होनी चाहिए प्लेटों पर आवेश परिवर्टन की दर Epsilon 9D बटे DT of EA जो Epsilon 9D Phi E बटे DT है अता विस्थापन धारा निम्न होगी ID बराबर Epsilon 9D Phi E बटे DT प्रिष्ट S2 के माध्यम से विस्थापन धारा का परिमाण प्रिष्ट S1 के माध्यम से चालन धारा के परिमाण के समान होगा अब Ampere का निम्न रूप लेता है B.DL का सम्रित समाकल बराबर म्यू नौट कुडे I प्लस Epsilon 9D Phi E बटे DT Maxwell का समीकरण Maxwell के समीकरण कहलाने वाले निम्न चार समीकरण वैदुत चुमकत्व के मूल भूत समीकरण कहलाते हैं 1. विदुसमंधी गाउसनियम E.DA का सम्रित समाकल बराबर Q बटे Epsilon 0 2. चुमकत्व समंधी गाउसनियम B.DA का सम्रित समाकल बराबर Q ने 3. फिराडे का नियम E.DL का सम्रित समाकल बराबर माइनस D Phi B बटे DT 4. एंपियर मैक्सवेल नियम B.DL का सम्रित समाकल बराबर Mu 0 I C plus Mu 0 Epsilon 0 D Phi E बटे DT 5. वेद्वत्चुमकी एतरंगे वेद्वत्चुमकी एतरंग एक दूसरे से समकोन पर तथा प्रसार की दिशा के भी समकोन पर विद्वत एवं चुमकी एक शेतर सदीशों में परिवर्तन के कारण दिक स्थान में उत्पन विक्षोप होता है ये तरंगे अनुप्रस्त प्रकृती की होती है मुक्द आकाश में इन तरंगों का वेख प्रकाश के वेख के पराबर होता है जो की 3.10 की खात 8 मीटर प्रती सेकेंड होता है वेदुद चुमकी तरंगे त्वरितिया अवमंदित आवेश या LC परिपत द्वारा उत्पन की जाती है एम तरंगों की आवरिती एक बटे दो पाई अंडरूट LC होती है उदारण आईए वेदुद चुमकी तरंगों का एक उदारण देखें एक समतल वेदुद चुमकी तरंग में विदुद क्षेत्र दो गुणे 10 की घात 10 हर्ट की आवरिती तथा 48 वोल्ट प्रती मीटर के आयाम से जया वक्रिये दोलन करता है ग तरंग का तरंग देर्थ कितना है ख दोलाए मान चुमकी क्षेत्र का आयाम कितना है ग चुमकी क्षेत्र के उसत उर्जा घनत्व के समतल विदुद क्षेत्र का उसत उर्जा घनत्व दिखाएं आईए इसका हल देखें दिये गई मान निम्न हैं नियो बराबर दो गुड़ां दस की खात 10 हर्ट्स, ए नॉट बराबर 48 वोल्ट प्रति मीटर कर, हम जानते हैं कि लेबडा बराबर सी बटे नियो मानों को प्रतिस्थापित करने तथा गड़ना करने पर हम तरंग का तरंग देड़ एक दशमलाव पाँज गुड़ां दस की खात माइनस दो मीटर प्राप्त करते हैं ख, हम जानते हैं कि बी नॉट पराबर ए नॉट बटे सी मानों को प्रतिस्थापित करने तथा गड़ना करने पर हम जुमकी एक शेत्र का आयाम एक दशमलाव छे गुड़े दस की खात माइनस साथ टेसला प्राप्त करते हैं ग, विद्धिक शेत्र का उर्जा घनत्व एक बटे एपसिलाउन नॉट ई वर्ख है जुमकी एक शेत्र का उर्जा घनत्व एक बटे दो म्यू नॉट बी वर्ख है हम जानते हैं कि E बराबर CB तथा C बराबर एक बटे अंडरोट μू नौट एपसिलोन नौट उपरोक्त दोनों समिकरणों को हल करने पर हम विद्धत क्षेत्र का ओसत उर्जा घनत्व जुम्मके क्षेत्र के ओसत उर्जा घनत्व के सम्दुल्ले प्राप्त करते हैं हाच का प्रियोग हाच के प्रियोग एक प्रेरख कुंडली को धातो के दो बड़े गोलों से जोड़ा गया है जिनके बीच संधा रित्र के लिए संकीरण इस्थान है प्रेरख कुंडली से गोलों में कम वोल्डता के स्पंद प्रेशित करते हुए परिपत में विद्ध दोलन प्रेरित किये जाते हैं और एक गोले को धना वेशित तथा दूसरे को रणा वेशित करते हैं इस आयने तवस्था में वायू अंदराल में इलेक्ट्रोन तथा आयन परिपत के समान आवरित्ती नियू के साथ आगे पीछे दोलन करते हैं इस प्रक्रिया के परिणाम जोरूब नियू आवरित्ती की वैद्ध चुमकिये तरंगे उत्पन्न होती हैं ये परिपत एक ट्रांस्मीटर कहलाता है क्योंकि ये वैद्ध चुमकिये तरंगे उत्पन्न करता है ग्राही परिपत में तार का एकल पाश होता है जो दोनों गोलों से संयोजित है जिसका अपना क्रियाशील प्रेरन, संधारिता तथा दूलन की प्राकृतिक आपरित्ती है प्रेक्षन जब ग्राही की अनुनादी आपरिती प्रेशित्र के अनुरूप होती है तो प्रेशित्र से ग्राही तक उर्जा का इस्थानांतरन वायू अंतराल में स्फोलिंगों के रूप में होता है इस्थानांत्रे तूर्जा वेदुत चुमकिये तरंगों के रूप में ले जाई जाती है जब ग्राही में अंतराल, प्रेशित्र में अंतराल के अभी लंबवत होता है तो ग्राही अंतराल में स्फोलिंग प्रकट नहीं होते अर्थात वैद्धुत चुमकिये तरंगें संसोचित नहीं की जाती जब दोनों अंतराल समांदर होते हैं तो ग्राही अंतराल में स्फोलिंगों का उत्पादन अधिकतम होता है वैद्धुत चुमकिये तरंगों की प्रकृति वैतुद्द चुमकिये तरंगें उदासीन होती हैं इसलिए ये विद्दोत तथा चुमकिये क्षेत्रों द्वारा विक्षेपित नहीं होती वैदुत चुमकी तरंगों में परावर्तन, अपवर्तन, वैतिकरण, विवर्तन तथा द्रोवन के गुण धर्म प्रधशित होते हैं वैदुत चुमकी तरंग में वैद्यूतिक तथा चुमकी एक्षेद्र सदेव समानकला में होते हैं वैदुत चुम की तरंग में विद्ध सदिश प्राकाशिक प्रभावेतु उत्तरदाई होता है तथा प्रकाश सदिश भी कहलाता है वैद्धुत चुमकी तरंग में तरंग संचरन की दिशा में उर्जा का प्रसार विद्धुत तथा चुमकी क्षेत्र सदिशों के माध्यम से होता है एक वैद्दुद्चुमकी तरंग में विद्दुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदु वैदुत्चुम किये स्पेक्ट्रम वैदुत्चुम किये तरंगों का वर्गी करण वैदुत्चुम किये स्पेक्ट्रम की आवरित्ती के अनुसार किया जाता है। एक प्रकार की तरंग तथा दूसरे प्रकार की तरंग के बीच कोई स्पस्थ विभाजन रेखा नहीं होती। वर्गी करण मोटे तौर पर इस पर आधारित होता है कि तरंगे किस प्रकार उत्पन या संसूचित की जाती हैं। आईए घर्टे तरंग देड्ध के करण में इन विभिन प्रकार की वैदुचुम की तरंगों का वडन करें। रेडियो तरंगें निम्नतर आवरित्ती की रेडियो तरंगे विद्ध दोलग परिपतों के उप्योग द्वारा समानिता चालक तारों में आवेशों की त्वरत्गती से उत्पन्य होती है ये रेडियो तथा टेलिवीजन संचार प्रणालियों में उप्योग की जाती है इनकी आवरिती परास समानिता 500 किलो हर्ट से लगभग 1000 मेगा हर्ट तक होती है सेलुलर फोनों में अत्युच्य आवरिती बेंड की रेडियो तरंगों का उप्योग करके ध्वनी संदेशों का आदान प्रदान किया जाता है सूख्ष्म तरंगें सूख्ष्म तरंगों की आवरिती तीन गीगा हर्ट से लेकर 300 गीगा हर्ट परास तक होती है जिन्हें विशेश प्रकार की निर्वात नलिकाओं जैसे की कलाइस्ट्रोन, मैगनेट्रोन और गन डायोट से उत्पन्निक किया जाता है उच्च आवरिती या लगू तरंग तरंगों की कारण ये प्रतिरक्षा एवं विमान संचालन में रडार प्रणालियों के लिए उप्योगी होती है माइक्रोवेव अवन सूख्म तरंगों का घरेलू अनुप्रयोग है अवरक्त तरंगे इनका तरंग देर्थ 10 की घात माइनस 3 मीटर से लेकर 7.8 गुणे 10 की घात माइनस 7 मीटर तक होता है ये तरंगे अड़ों तथा गर्म पिंडों से उत्पन्न होती हैं और कई बार उश्मा तरंगे भी कहलाती है उद्योगों, औशधियों, खगोल विज्यानादी में इनके अनेक अनुप्रयोग है अवरक्त विकरण हरित ग्रह प्रभाव में भी एक महत पूर्ण भूमी का निभाता है अवरक्त संसूचकों का उप्योग भू-उपक्रहों में सेन प्रयोजनों से तथा फसलों की वृद्धी का अप्रिक्शन करने के लिए किया जाता है घरों में रिमोट सुईचों में अवरक्त तरंगों का व्यापक उप्योग किया जाता है द्रिश्य तरंगे ये ऐसी तरंग देर्थ वाला संकीन बैंट होता है जिसके प्रती हमारे रेटिना सम्वेदंशील होते हैं इसकी परास लगभग चार गुणे दसकी घात 14 हर्ट से लगभग साद गुणे दसकी घात 14 हर्ट तक होती है परमाणों और अनों के घटकों विशेश रूप से इलेक्ट्रोनों की गतियों में आंतरिक समायूजन के परिणामसो रूप उनके द्वारा प्रकाश उत्पन किया जाता है प्रकाश द्वारा नेत्र पर उत्पन होने वाले विभिन सम्वेद रंग कहलाते हैं जो वेद्ध चुम की तरंगों की आवरित्ती या तरंग देर्द पर निर्भर होते हैं विभिन जन्तू विभिन परास के तरंग देर्द के प्रती सम्वेदी होते हैं पराबैगनी किरणे इसमें 400 नैनोमीटर से लेकर लगभगशूने दशमलाव 6 नैनोमीटर तक की तरंगे आती हैं ये तरंगे परमाणूँओं एवं अणूओं द्वारा वैद्द्यूतिक विसरजनों में उत्पन्न की जाती हैं सूर्य पराबैगनी विकरण का एक अत्यंद शक्ति शाली स्रोत है और धूपत तामरता के लिए यही कारक मुखिता उत्तरता ही है लेकिन इसका दिकांश भाग ओजोन परत्वारा अफ्शोशित कर लिया जाता है बड़ी मात्राओं में पराबैगनी प्रकाश मानुव पर नुक्सान देप्रभाव डालता है वेल्टिंग आर्क द्वारा बड़ी मात्रा में पराबैगनी विकरण उत्पन होता है जिससे अपनी आखों को उस रक्षित रखने के लिए वेल्डर विशेश कांज के बने चश्मे पहनते हैं UV किरणों का उप्योग नेत्र सरजरी में किया जाता है तथा UV लेंब जल शोधकों में किटाणों को मारने के लिए उप्योग किये जाते हैं X किरणे X किरणों का तरंग देर्थ लगभग 10 नैनो मीटर से लेकर 10 की घात माइनस 4 नैनो मीटर तक होता है X किरणे किसी धात्वी के लक्ष पर उच्च उर्जा वाले इलेक्ट्रोनों की बोचार कराते हुए उत्पन की जा सकती है X किरणे जिन पदार्तों से गुजरती हैं उन्हें वियोजित या आयनित करते हुए उसके परमाणूं और अणों को प्रभावित करती है X किरणे चुकिस से ये अनुप्रयोगों जैसे की चुकिस समें नैदानिक उपकरणों तथा कुछ प्रकार के कैंसरों के उपचार में उप्योग की जाती है गामा किरणे ये वैदुत चुम की तरंगे ना भी किये अभिक्रियाओं से उत्पन होती है गामा किरणे वैदुत चुम की स्पेक्टरम की उपरी आवरित्ती परास में आती हैं और इनका तरंग देर्थ लगभग 10 की घात माइनस 10 मीटर से लेकर 10 की घात माइनस 14 मीटर तक होता है गामा किरणे अनेक रेडियो धर्मी पदार्थों द्वारा उत्पन्न की जाती हैं और नाभी की ये रियक्टरों में बड़ी मात्राओं में उपस्तित रहती हैं ये विकरण रेडियो धर्मी नाभी कों द्वारा भी उस सर्चित किये जाते हैं चुकि समी कैंसर कोशिकाओं को नश्ट करने के लिए इनका उप्योग किया जाता है क्या आप जानते हैं मैक्सवेल ने समय के साथ परिवर्तनशील विद्द और चुम्ब की एक शेतरों के बीच संबंद स्थापित किया तथा इसके लिए समी करणों का सैथ प्रस्तावित किया उन्होंने दिखाया कि प्रकाश एक वैद्द चुम्ब की तरंग है उन्होंने रंग द्रिष्टी का मातरातमक सिध्धांत विक्सित किया दीर्क तरंगों की उचा लगू तरंगों से कम होती है अंद्रिक्ष से दीर के तरंगे पृत्वी के वायू मंडल में आसानी से प्रवेश कर जाती हैं पृत्वी के उपर 45 से 250 मील तक विस्तरित आयन मंडल रेडियो तरंगों को परवर्तित कर सकता है व्याती करण प्राप्त रेडियो संकेतों की गुणवत्ता को प्रभावित करके ध्वाने को विक्रित कर सकता है या टेलिवीजन चुत्र को छायाओं में बदल सकता है साराश आईए हमने जो कुस्ती का है उसे संक्षेप में तोहराएं समय के साथ विद्धुत फ्लक्स के परिवर्तन के कारण विद्धुत परिपत के कुछ भाग के माध्यम से प्रवाहित होने वाली धारा विस्थापन धारा कहला दी है वैदुत चुमकिये तरंग एक दूसरे से समकोन पर तथा प्रसार की दिशा के भी समकोन पर विदुत एवं चुमकिये क्षेतर सतीशों में परिवर्तन के कारण दिख स्थान में उत्पन विक्षोब होता है वेद्द चुमकी तरंगों में परवर्तन, अपवर्तन, व्यातिकरण, विवर्तन तथा धुरुवन के गुण धर्म प्रदाशित होते हैं वेद्द चुमकी तरंग में विद्द उर्जाखनत्व तथा चुमकी उर्जाखनत्व के मान बराबर होते हैं आवरित्ती के अनुसार वैदत चुमकिये तरंगों का वर्गी करण वैदत चुमकिये स्पेक्ट्रम कहलाता है रेडियो तरंगें चालक तारों में आवेशों की त्वरत्कती से उत्पन्न होती है द्रिश्य प्रकाश हमारे आसपास की वस्तूओं से उत्सरजित या परवर्थित होता है जो हमें विश्व के बारे में सूचनाई उपलब्द कराता है हमारे नेत्र इस परास के तरंग देर्द के प्रती सम्वेदन शील होते हैं गामा किरुने अनेक रेडियो धर्मी पदार्थों द्वारा उत्पन्न की जाती हैं और रेडियो धर्मी नाबिकों द्वारा भी उत्सरजित की जाती हैं